हाँ जी, राम राम जी। indian army में नई भर्ती आई है स्टाफ नर्स के पदों पे। यदि आप स्टाफ नर्स के पदों पे काम करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। तो एमएनएस के पदों पे भर्ती है मिलिट्री नर्सिंग सर्विस, ठीक है। 2023-24 का नोटिफिकेशन है वो आ गया है। इसके अंदर लगभग 200 के आसपास वैकेंसी रहने वाली है। पे स्केल आप देख सकते हैं छप्पन हज़ार से लेके एक लाख सतहत्तर हज़ार रुपये तक। ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी है। 26 दिसंबर तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। MNS Notification आप इसको सर्च कर सकते हैं गूगल पे। सभी कैंडिडेट की नौ सौ रुपये फीस लगेगी दोस्तों। फीस आपको ऑनलाइन मोड में जमा करवानी है। 11 दिसंबर से लेकर 26 दिसंबर तक आप आवेदन कर सकते हैं और फिर इसका एग्ज़ाम होगा 14 जनवरी 2024 को और पहले सप्ताह में इसके एडमिट कार्ड है रिलीज हो जाएंगे जनवरी में। ये जो एग्ज़ाम है आपका एनटीए के द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा। यदि इस भर्ती के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो एज लिमिट 21 से 35 साल चाहिए, 21 से 35 साल, ठीक है। एज की काउंटिंग 26/12/2023 इस डेट से की जाएगी, आप कितने साल के होते हो, ठीक है। तो मिलिट्री नर्सिंग सर्विस MNS के पदों पर भर्ती है, 200 के आसपास वैकेंसी है। क्वालिफिकेशन बीएससी नर्सिंग आपने कर रखी हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा, फिर इंटरव्यू, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फिर आपका सिलेक्शन यहाँ पे हो जाएगा। इसका नोटिफिकेशन दोस्तों ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है वो आपका आ चुका है, ठीक है। मैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, वहां से आप इस नोटिफिकेशन को पढ़ लीजिएगा। और यदि आप स्टाफ नर्स की योग्यता रखते हैं, यानी कि बीएससी नर्सिंग, आपने बीएससी नर्सिंग से रिलेटेड आपने पढ़ाई कर रखी है तो आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर लीजिएगा, ठीक है। MNS Notification 2023-24 की मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों, ठीक है। तो यदि आपके पास योग्यता है तो आप अप्लाई कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए, सारी चीज़ें बता रखी है। Important date, duration of exam ढाई घंटे का टाइम रहेगा, 150 मिनट टाइम रहेगा आपका। टाइमिंग ऑफ एग्ज़ाम 10 से साढ़े बारह रहेगा, ठीक है। और फीस आप ऑनलाइन मोड में जमा करवा सकते हैं और इस वेबसाइट से आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है जी। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं। तो यदि आप स्टाफ नर्स में लगना चाहते हैं तो फटाफट अपना रजिस्ट्रेशन है वो कर लीजिएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे। और जो आपका ये एनटीए के द्वारा एग्जाम कंडक्ट करा जाएगा कंप्यूटर पर ऑनलाइन होगा दोस्तों, ठीक है। मीडियम आपका इंग्लिश रहेगा। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख लीजिए क्या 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 चीज़ें आपकी पूछे जाने वाली है, ठीक है जी। तो नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यहाँ पे सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। तो ये थी अपडेट दोस्तों। आज की इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।